हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आज हम आपके साथ शीतकालीन अवकाश के दौरान किए जाने वाले गृह कार्य के बारे में चर्चा करेंगे। बच्चों, जैसा कि आप जानते हैं कि 28 दिसंबर 2020 से आपके शीतकालीन अवकाश शुरू हो रहे हैं, इसलिए 21 दिसंबर से 26 दिसंबर 2020 तक प्रतिदिन वर्कशीट की बजाय एक विषय का शीतकालीन अवकाश हेतु गृह कार्य दिया जाएगा। इस गृह कार्य में डेट वाइज कार्य दिया गया है, अर्थात आपको कौन सा काम किस दिन करना है यह बताया गया है। तो आप अपने गृह कार्य को रोज़ाना डेट वाइज करेंगे। आपको यह ध्यान रखना है कि गृह कार्य आप दी गई तारीख के अनुसार करेंगे। जिस तारीख को जिस विषय का गृह कार्य करना है आप केवल उसी को करेंगे। सारा गृह कार्य करने के बाद आप 15 जनवरी को अपना सारा कार्य अपने अध्यापक को भेजेंगे ताकि वो इसे चेक कर सके। कमेंट्स में मैंने देखा है कि कुछ बच्चे चाह रहे हैं कि गृह कार्य भी हल कर दिया जाए। बच्चों, ऐसा अभी नहीं किया जाएगा क्योंकि इस हफ्ते आपको केवल और केवल गृह कार्य को समझना है। आप गृह कार्य 28 दिसंबर से ही करना शुरू करेंगे according to your time table. अपने टाइम टेबल के अनुसार प्रतिदिन थोड़ा-थोड़ा गृह कार्य करना है। बाद में आपको गृह कार्य की हल की गई वीडियो अवेलेबल करा दी जाएंगी, परंतु उससे पहले आप गृह कार्य को स्वयं करने की कोशिश करेंगे और उसे अच्छे से समझेंगे ताकि आप उसे आसानी से कर सकें। तो चलिए आज का गृह कार्य समझते हैं। शीतकालीन गृह कार्य में आज हम समझेंगे कक्षा 4 सामाजिक ज्ञान के गृह कार्य के बारे में। 30 दिसंबर 2020 बुधवार को आप जो गृह कार्य करेंगे उसमें पहला, एक स्थान से दूसरे स्थान तक जाने के लिए आप कौन-कौन से यातायात के साधनों का प्रयोग करते हैं। दूसरा, सफ़र में हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो बच्चों, पहले प्रश्न में आप एक स्थान से दूसरे स्थान जाते हैं तो कौन-कौन से यातायात के साधनों का इस्तेमाल करते हैं वो यहाँ पर आप लिखेंगे। और दूसरे प्रश्न में जब भी हम किसी सफ़र में जाते हैं तो हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए इसके बारे में लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। 4 जनवरी 2021 सोमवार को आप जो गृह कार्य करेंगे उसमें पहला, ऐसे राज्यों के नाम लिखिए जहां आप समुद्र देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको उन राज्यों के नाम लिखने हैं जहाँ पर आप समुद्र देख सकते हैं। दूसरा, ऐसी पांच चीज़ों की सूची बनाइए जो तटीय क्षेत्रों में देखने को मिलेगी। तो यहाँ पर आपको उन पांच चीज़ों के बारे में लिखना है जो समुद्री तट वाले क्षेत्रों में आपको देखने के लिए मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। सात जनवरी 2021 वीरवार को आप जो गृह कार्य करेंगे उसमें पहला, कल्पना कीजिए कि आप पहाड़ों में घूमने गए हैं, अपने विचार लिखिए। तो यहाँ पर आपको कल्पना करनी है कि आप पहाड़ों में घूमने गए हैं और उसके बारे में अपने विचार लिखने हैं कि आप पहाड़ों में जाएंगे तो किस प्रकार महसूस करेंगे। दूसरा, ऐसी पांच चीज़ों की सूची बनाइए जो आप पहाड़ों पर देख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको उन पांच चीज़ों के बारे में लिखना है जो कि आप पहाड़ों पर देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। 12 जनवरी 2021 मंगलवार को आप जो गृह कार्य करेंगे उसमें पहला, अपने दादा दादी से उनकी पसंद नापसंद के बारे में चर्चा कीजिए। तो बच्चों, यहाँ पर आपको अपने दादा दादी, अगर किसी बच्चे के दादा दादी नहीं हैं तो वो अपने नाना नानी, अगर नाना नानी भी नहीं है तो वो अपने पापा और मम्मी की पसंद और नापसंद के बारे में चर्चा करके यहाँ लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आप उनकी पसंद और नापसंद के बारे में लिखेंगे, जैसे उन्हें खाने में क्या पसंद है, उन्हें कौन सी सब्जी अच्छी लगती है, उन्हें कौन सा फल अच्छा लगता है, वो घूमने के लिए कहाँ जाना पसंद करेंगे, उन्हें कौन सा रंग पसंद है, इत्यादि इत्यादि। आप उनकी सभी चीज़ों में पसंद और नापसंद को जानने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा, मेरे दादा दादी पर पांच पंक्तियाँ लिखिए। तो बच्चों, यहाँ पर आप अपने दादा दादी के बारे में पांच पंक्तियाँ लिखेंगे। यहाँ पर आप अपने दादा दादी के बारे में बता सकते हैं, उनकी पसंद नापसंद के बारे में बता सकते हैं, वो आपको कितना प्यार करते हैं, आप उनको कितना प्यार करते हैं, आपको वह कैसे लगते हैं, आपके लिए वो क्या-क्या करते हैं, ये सब आप यहाँ पर बता सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। 15 जनवरी 2021 शुक्रवार को आप जो गृह कार्य करेंगे उसमें पहला, प्रदूषण कितने प्रकार का होता है, इससे हमें क्या हानि होती है, प्रदूषण कम करने के लिए हमें क्या करना चाहिए। तो बच्चों, यहाँ पर आपको प्रदूषण के प्रकार के बारे में बताना है। आपको यह बता दूं कि प्रदूषण चार प्रकार का होता है: वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, जल प्रदूषण और भूमि प्रदूषण।
इससे हमें क्या हानि होती है? इससे हमारे स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ता है और प्रदूषण कम करने के लिए हमें अधिक से अधिक पेड़ लगाने चाहिए। इसके अलावा भी हम बहुत सारी चीज़ें लिखेंगे जब इस वर्कशीट को अगली वीडियो में हल करेंगे। प्रश्न दो, अपने माता-पिता से चर्चा कीजिए कि आपके घर में पानी कहाँ से आता है। तो बच्चों, यहाँ पर आपको अपने माता-पिता के साथ चर्चा करनी है कि आपके घर में पानी कहाँ से आता है। हर बच्चे के घर में पानी अलग-अलग जगह से आता होगा। किसी के घर में नल लगा होगा, किसी के घर में जल बोर्ड का टैंकर आता होगा, किसी के घर में सबमर्सिबल पंप होगा, किसी के घर में बोतल बंद जार आता होगा, तो किसी के घर में दिल्ली जल बोर्ड का पानी आता होगा। आपको मालूम है दिल्ली जल बोर्ड का पानी पाइपलाइन के थ्रू घरों तक पहुंचता है। अगर किसी के घर में अन्य तरीके से पानी आता होगा तो वह उस तरीके के बारे में यहाँ पर लिख सकता है, क्योंकि प्रत्येक बच्चे के घर में पानी अलग-अलग तरीके से आता होगा। अतः इस प्रश्न का उत्तर सभी बच्चों का अलग-अलग होगा कि उनके घर में पानी कहाँ-कहाँ से आता है, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर अधिकतर बच्चों का अलग-अलग होगा।
तो बच्चों, आज की वीडियो में आपको शीतकालीन अवकाश के दौरान किए जाने वाले गृह कार्य के बारे में बताया गया है। आप ये गृह कार्य दी गई तारीख के अनुसार स्वयं करेंगे। आपकी सुविधा के लिए अगले कुछ हफ्तों में वीडियो आएंगी जिनमें इन गृह कार्य को हल किया जाएगा। तो बच्चों, ये वर्कशीट यहाँ कंप्लीट होती है। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। अन्य विषयों पर बने हमारे लेटेस्ट वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और देखते रहिए हमारा channel knowledge kingdom. Thank you.